बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बड़ी दफ़ा सुना होगा कि हमारा मॉडल जो है वो ज़्यादा ओवरफिटिंग की तरफ जा रहा है या हमारा जो मॉडल है Machine Learning का वो underfitting की तरफ जा रहा है। इन दोनों में क्या फ़र्क है या अंतर क्या है और इन चीज़ों को हम किस तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं और कौन-कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं which can help us to improve the accuracy of our model on generalized data set. ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट इस लेक्चर के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। स्क्रीन आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। यहाँ पे देखें, लेक्चर का टाइटल है जनाब welcome everyone obviously to the overfitting या underfitting क्या होती है उसके अंदर। अब हमारे पास यहाँ पे अगर गौर किया जाए तो हमारे पास मॉडल की कंप्लेक्सिटी होती है बेस्ड ऑन the epochs जो हम Deep Learning के अंदर ट्रेन करते हैं, और यहाँ पे हमारे पास एरर्स के चांसेस होते हैं या लॉस वगैरह होता है, ठीक है। तो हमारे पास लॉस कम होता जाता है और एक ऐसी स्टेज आती है जहाँ पे ट्रेनिंग के अंदर लॉस हमारे पास बहुत कम हो जाता है। फिर हमारे पास वही लॉस जो है एक स्टेज ऐसी आती है कि ट्रेनिंग में तो वो कम हो रहा होता है लेकिन टेस्टिंग में इंक्रीज कर रहा होता है। एक यहाँ पे बेस्ट फिट होता है मॉडल का, एक होता है underfitting, एक होता है ओवरफिटिंग। इन तीनों कॉन्सेप्ट्स को देखते हैं। तो जो सबसे पहला हमारे पास underfitting है, इस कॉन्सेप्ट्स को पहले देखते हैं। Underfitting occurs when a model is too simple to capture. इसकी सिंपल एग्जांपल ये आपके सामने है कि आपके पास यहाँ पे टाइम ऑफ ईपॉक्स हैं, ठीक है, और इस साइड पे वैल्यूज़ हैं, और आपका मॉडल ये लाइन एक शो कर रही है, यानी कि ये पूरा जो हमारे पास डेटा पॉइंट्स पड़े हुए हैं इसको जनरलाइज फॉर्म के अंदर अगर आपको Machine Learning की बेसिक के सारे लेक्चर आपने सुने हैं तो इस जगह पे जब हम इस मॉडल को देखते हैं तो ये एक हमारे पास अंडरफिट मॉडल है। क्या होता है, दिस अकर्स, underfitting एक फिनोमिना है जो अकर करता है when a model is too simple to capture the underlying structure of the data. ये लाइन तो हमने एज अ मॉडल गुजार दी इसमें से, लेकिन ये अंडरलाइंग पैटर्न्स जो हैं डेटा के उसको नहीं अंडरस्टैंड करेगा। क्यों? We need a data set, we need a model जो इन सारे पैटर्न्स के बीच में से गुजर के हमें बताए कि जनरलाइज मॉडल हमें क्या बता रहा है। और this lead to poor performance on both training and new data. ये क्या करता है, ये ट्रेनिंग के दौरान भी आपको, अ, गलत एक्यूरेसी दे रहा होता है और टेस्टिंग के दौरान तो बिल्कुल ही फ्लक्चुएट कर रही होगी आपको एक्यूरेसी। तो ये हमारे पास एक underfitting की एग्जांपल है। Underfitting हमारे पास तब होती है जब बहुत ही जनरलाइज मॉडल हमारे पास नहीं होता, बल्कि एक लाइन होती है या सिंपल मॉडल होता है, इतना ज़्यादा सिंपल है, इतना ज़्यादा आसान है कि वो पैटर्न्स को ही नहीं कवर कर रहा। ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं। वो जैसे एक मिसाल मैं देता हूँ, अक्सर रमज़ान भी आने वाला है आगे आने वाले दिनों के अंदर, या जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे रमज़ान गुजर चुका होगा। सो दोनों तरीक़ों के अंदर आपने देखा होगा कि पहला रोज़ा ही आता है तो कई बुजुर्गवार कहते हैं कि ले भाई नंग गया पहला रोज़ा, रह गए पीछे उनतीस।
वो इतना सिंप्लीफाई कर देते हैं रमज़ान को कि वो एक सिंपल सी लाइन गुजर रही होती है। वो बेसिकली अंडर फिट करना, यानी कि रमज़ान को हल्के में लेने को के मुतरादिफ है कि एक गुजर गया रोज़ा, बाकी उनतीस रह गए, उनतीस भी नंगे समझ लो, ठीक है, और गए बस। तो उस तरह की चीज़ को मैं underfitting के कॉन्सेप्ट में तसव्वुर कर सकता हूँ कि आप किसी भी एक चीज़ की वैल्यू को या उसके टाइम को अंडर एस्टिमेट ना करें। अंडर एस्टिमेशन को ही हम underfitting के तसव्वुर के अंदर लेके आ सकते हैं। अब आगे चलते हैं, होती क्या है underfitting? जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। ये पुअर परफॉर्मेंस होती है ऑन ट्रेनिंग डेटा, ठीक है, और पुअर जनरलाइजेशन होती है न्यू डेटा पे, यानी कि आपका ट्रेनिंग डेटा के ऊपर भी ये काम ख़राब करता है और न्यू डेटा के ऊपर भी इसका काम जो है वो ख़राब ही रहता है। ऑन द अदर साइड इसकी पुअर जनरलाइजेशन न्यू डेटा पे जब होती है तो ये too simplistic, <coughs> sorry for that, too simplistic model होता है and unable to capture the data complexity. ये कम्प्लेक्सिटी को कैप्चर नहीं कर पाता जो डेटा के कम्प्लेक्स पैटर्न्स होते हैं। अगर आगे चलें तो कॉजेज़ कौन कौन से हैं इसके? ओवरली सिंपलिस्टिक मॉडल होता है ये, इनसफिशिएंट नंबर ऑफ फीचर्स या पैरामीटर आप काउंट कर रहे हैं, यानी कि आप एक ईपॉक के लिए ही अपना मॉडल ट्रेन करें। <coughs> सॉरी, और जब आप एक ईपॉक के लिए अपना मॉडल ट्रेन कर रहे होते हैं तो इनसफिशिएंट नंबर ऑफ फीचर्स उसके लिए हैं या पैरामीटर्स आपके पास इनसफिशिएंट हैं। टू मच रेगुलराइजेशन, यानी कि आप टू मच उसके अंदर पेनल्टी की टर्म यूज़ करें तब भी आपके पास underfitting हो जाती है। ये रेगुलराइजेशन क्या होती है? ये बेसिकली आपके पास टर्मिनोलॉजीज होती हैं किसी भी डेटा की ओवर फिटिंग को रिड्यूस करने के लिए, यानी कि इसका जो उल्ट होगा जब हम उसको रेगुलराइज करेंगे तो वो underfitting में आ जाएगा। ओवर फिटिंग के कॉन्सेप्ट को जब हम पढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा आपको। देन जनाब हमारे पास इसकी करेक्टरिस्टिक्स के बाद, कॉजेज के बाद कॉन्सिक्वेंसेज हैं। ये क्या करता है? Low accuracy on training data हमें देता है और inability to generalize well to the new data, यानी कि अगर आप न्यू डेटा पे बात करेंगे तो कभी आपकी एक्यूरेसी बहुत ऊपर जा रही है, कभी बहुत कम आ रही है, फिर ऊपर जा रही है, फिर कम आ रही है, फिर ऊपर जा रही है, फिर कम आ रही है। This is called overfitting of the data, ठीक है, sorry underfitting of the data. Data set के ऊपर जब आपका मॉडल अंडरफिट हो रहा है तो वो जनरलाइज नहीं कर पाता। जनरलाइज का मतलब होता है एक पैटर्न आपको दे, वो पैटर्न कहता है ये वाला भी पैटर्न है, ये भी पैटर्न है, ये भी पैटर्न है, ये भी पैटर्न है, ये भी पैटर्न है। सो इस वजह से इसको हम बोलते हैं inability to generalize well on new data. Then this misses important trends and patterns in the data. इसका कॉन्सिक्वेंस सबसे बड़ा यही है कि जो इंपॉर्टेंट डेटा के अंदर ट्रेंड्स हैं वो हमें पता नहीं चलते, ठीक है जी। फिर आते हैं हमारे पास सोल्यूशन एंड प्रिवेंशन। जाहिर बात है अगर underfitting की प्रॉब्लम हो रही तो उसका सोल्यूशन भी तो कोई है, ऑब्वियसली है। और वो सोल्यूशन कौन कौन से हैं? You can increase the model complexity, model को कम्प्लेक्स करें, यानी कि सिंगल लेयर न्यूरल नेटवर्क के बजाय मल्टीपल मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन को यूज़ करें। ऐड मोर फीचर्स और पैरामीटर्स, न्यूरॉन्स की तादाद बढ़ा दें। रिड्यूस रेगुलराइजेशन, जब आप ओवर फिटिंग को रिड्यूस करने के लिए कोई टर्म यूज़ करते हैं जिसे ड्रॉप आउट बोलते हैं, एल वन या एल टू रेगुलराइजेशन बोलते हैं, उसको रिड्यूस कर दें।
Use more complex algorithms, यानी कि आप जो एल्गोरिथम यूज़ कर रहे हैं, for example simple linear regression is not enough for this kind of data, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, उसको मल्टी लीनियर रिग्रेशन या पॉलिनोमियल रिग्रेशन की तरफ ले जाएंगे। So this is just the thing on machine learning. Then ensure adequate training data, आपके पास ओरिजिनल डेटा ऐसा हो जिसके लेबल ट्रू हों, इम्बैलेंस क्लासेस नहीं होनी चाहिए। पहली बात ये, अगर इम्बैलेंस क्लासेस हैं तो then there are techniques जो आपकी इम्बैलेंस क्लासेस को सेट कर देंगी। जीरो इन्फ्लेटेड वैल्यूज़ बहुत हाई नहीं होनी चाहिए। जीरो इन्फ्लेटेड वैल्यू क्या होती है कि आपके पास जैसे बैंक चर्न एनालिसिस का डेटा था जिसमें जीरो बहुत ज़्यादा लोगों का बैलेंस था, लेकिन दूसरा बैलेंस जो है एक पैटर्न को फॉलो कर रहा था। तो इस तरह का अगर डेटा होगा तो उसके ऊपर आपके पास जो एडुकेट ट्रेनिंग डेटा नहीं होगा, जिसकी वजह से आपका machine learning का मॉडल गलत परफॉर्म करने के चांसेस ज़्यादा हैं, यानी कि अंडरफिट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। अब आगे चलते हैं, की टेक अवेज क्या हैं जी underfitting के। underfitting के की टेक अवे ये हैं कि the goal is to find a balance between underfitting and overfitting. आपने क्या करना है, ना तो अंडरफिट करना है, यानी कि इतना सिंपल मॉडल भी नहीं बनाना, और ना ही ओवरली कम्प्लेक्स फिट कर देना है कि इतना ही हैवी मॉडल आप कर दें कि उसकी एक्यूरेटली वो कैप्चर ही ना कर पाए और अंडरलाइंग ट्रेंड्स को या तो बहुत ज़्यादा कैप्चर कर ले या बहुत कम कैप्चर कर ले। तो हमारा मकसद क्या होता है, एक रोबस्ट मॉडल को लेके आना जो ना तो बहुत ज़्यादा अंडरफिट कर रहा हो, अंडरफिट का मैंने आपको बता दिया कि बहुत ही सिंपलिस्टिक भी ना हो और बहुत ज़्यादा कम्प्लेक्स भी ना हो, इनके दरमियान में हो। और वो कौन सा मॉडल होता है मैं अभी आपको अगले लेक्चर के अंदर बताता हूँ।